Hello welcome to back my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? और ये देखो मेरे गंदू से बच्चे को। आज मैं सोच रही हूँ इनको नहला दूँ, क्योंकि हफ़्ता हो गया नहलाए हुए इनको। उधर सर्दी भी हमारे यहाँ बहुत थी, धूप भी नहीं अच्छे से निकल रहा था तो इसलिए मैंने नहलाया नहीं इनको। तो आज मैं इनको फ़र्स्ट बार अपने हाथों से नहलाने जा रही हूँ, क्योंकि पहले जो था तो दीदी नहलाती थी इनको। ओ, इतने गुस्से से मुझे देख रहा है <laughs> कि नहलाने की बात क्यों कर रहा है ना? हाँ समझदार हो गया है। तो अभी मैं चल रही हूँ इनको नहलाने। तो थोड़ा सा डर लग रहा है यार कि मैं कैसे नहलाऊँगी अपने बेटा को। है ना पुट्टू पुट्टू, ऊपर देख ऊपर देख देख सबको हाय बोलो बोलो बाय बाय। और गोलगप्पू, एक तू क्यूट, एक मैं क्यूट। ओहो, इसने टिक्का लगा दिया, काजल लगा दिया मम्मा को, है ना, कि नज़र ना लगे। आप लोग को नहीं देख रहा। देखो गुल्लू गुल्लू को। तो चल रही हूँ मैं नहलाने, ठीक है? है ना बेटा, नहाई नहीं करना ना? हाँ तो अभी सुबह से जब हमने मालिश करा था इनका नौ बजे तो नौ बजे से अभी तक इन्होंने सोया ही है। आराम से आराम से। चले नहलाने, चिल्लाना नहीं, ठीक है? मम्मा आपको फ़र्स्ट बार नहलाने जा रही है। हाँ तो चलिए नहलाते हैं इनको। नंगू पंगू नंगू पंगू नहीं नहीं निकलेगा, नंगू पंगू नंगू पंगू नंगू पंगू।
हेलो तो अब मैं चल रही हूँ नहलाने। तो सबसे पहले नीचे कुछ बिछा देती हूँ। तो इस पर मैं वैसे बाबू को सुलाती हूँ। तो इसको बिछा दी हूँ। ये मतलब क्या बोलते हैं, प्लास्टिक का है तो पानी नहीं जल्दी टिकेगा और बाबू को ठंडा भी नहीं लगेगा क्योंकि आजकल आपको पता है सर्दी है, सर्दी में फ़र्श बहुत ठंडे होते हैं। तो इस करके नहलाने के चक्कर में कई बार नीचे ना बाबू को रखना पड़ जाए, क्योंकि दीदी भी ऐसे ही नहलाती थी। जब उसके पेट में और पीठ में मतलब साबुन वगैरह लगाती थी तो थोड़ा सा ज़मीन में टच करती थी, बैठाती थी उसको। तो इस करके मैंने पहले ही रेडी करके रख लिया है कि ठंडा ना लगे बाबू को। तो अब मैं इनके कपड़े उतार रही हूँ। तो धूप बहुत अच्छी हुई है, बहुत अच्छी, आप लोग देख ही सकते होंगे। तो इसलिए मैंने सोचा आज मैं नहला ही देती हूँ, क्योंकि इनके जो सिर में है ना पपड़ी जम गई है, जिसको जावड़ भी बोलते हैं थोड़े थोड़े, तो उसके, उसका मतलब हल भी मिल गया है मुझे, तो मैं आप लोग को बताऊंगी। और क्या है ना, नारियल का तेल है, मैंने देखा था कई लोग बोले भी कि नारियल का तेल लगाओ उससे ठीक हो जाएगा सिर में, तो वो भी मैं लगाऊंगी। तो इसलिए आज मैं नहला दे, मैं कहा नहला के खूब अच्छे से जितना भी पपड़ी जो है सिर में थोड़ा थोड़ा निकला है वो निकलेगा। तो ये देखो मैं इसको खिला रही हूँ यहाँ पे, क्योंकि क्या है ना, जब भी मैं इसके कपड़े उतारती हूँ या मालिश करने के लिए या नहलाने के लिए, मतलब किसी भी चीज़ के लिए, तो मैं इसको, मेरा मन करता है नंगू पंगू करके इसको खिलाऊँ, बड़ा अच्छा लगता है मुझे। तो इसलिए मैं इसको खिलाने लग जाती हूँ। कई बार ठंड होती है ना, तभी भी खिलाने लग जाऊँगी तो उधर जी कहते जल्दी से मालिश करके हटो, जब नंगू पंगू होता फिर ही खिलाती हो।
तो इसके सिर में शैम्पू मैंने पहले ही थोड़ा सा लगा दिया था कि गिराना ना पड़े, बट कम पड़ रहा है क्योंकि हफ़्ता हो गया था, मैं हफ़्ते से नहीं नहलाई थी इसको। तो अभी बच्चा है ना छोटा तो डर भी लगता है यार, सर्दी बच्चों को लग जाती है तो बहुत प्रॉब्लम हो जाती है इस करके। पिछले हफ़्ते हमने कथा सुना था, फिर दीदी नहलाई थी, उसके बाद फिर अब नहला रही हूँ। तो आराम से सिर तो अच्छे से मालिश करवा लिया, अच्छे से मालिश कर करके मतलब नहाया है। और बहुत देखो मेरे को देख रहा था, खेल रहा था, बिल्कुल भी रोया नहीं जब इसकी मतलब साबुन लगाने की बारी आई पूरी बॉडी में, फिर जाके थोड़ा सा रोया, फिर जब गर्म पानी डालने लगी तो फिर मतलब चुप हो गया, नहीं रोया। और हमने हल्का ही गर्म पानी लिया है, ज़्यादा गुनगुना नहीं मतलब गुनगुना ही लिया है, क्योंकि ज़्यादा भी बच्चे की स्किन बहुत नाजुक है तो मैं ऐसे डर डर के नहला रही थी। और ये खेल रहा था तो इस करके मैं इसके मतलब सिर में मसाज काफ़ी देर तक करती रही कि चलो ये मतलब रो नहीं रहा है। तो अब मैं धुल दी हूँ, अब मैं फेस इसको धुल रही हूँ। मैंने सोचा चलो ऊपर का पहले <laughs> सिर वगैरह फाइनल करूँ, तब बॉडी पे आती हूँ, क्योंकि फिर बॉडी ठंडी हो जाएगी तो फिर मैं मुँह धुलूँगी, क्या पता रोए। तो ये देखो पानी ये जा रहा है तो मैं सूखा सूखा जो है उस पर फोल्ड करके इसको रख रही हूँ बाबू को। एक तरफ़ सूखा था तो अब मैं इसकी बॉडी में लगाऊँगी। समझ नहीं आता क्या करूँ, ये मेरा कंगन भी इसको चुभ रहा था तो मैं फिर बाद में सोचने लगी यार मैं कंगन निकाल दी होती तो अच्छा होता। तो अब ये चिल्लाया था थोड़ा सा इधर जब मैंने ये लगाना शुरू किया ना साबुन, फिर ऐसे मैंने देखा था दीदी नहलाती, क्योंकि परी थी जब तो थोड़ा सा गर्म मौसम था तो मम्मी नहलाते थे, गर्म मौसम था तो उतना प्रॉब्लम नहीं हुई। तो अभी मम्मी भी कहीं साथ गए थे, मैं सोची थी बुलाऊँगी, जब नहलाने का टाइम आया तो मम्मी थे नहीं नीचे, इसलिए मैंने सोचा चलो मैं ही ट्राई करती हूँ। तो यही नहला रही थी मैं इसको। तो चलो अब मैं इसको नहला रही हूँ। ये देखो अब चिल्लाया खूब तेज़ से, चिल्लाता तो पूरी बॉडी एकदम रेड रेड हो जाती है इसकी। और आप लोग देख ही सकते होंगे वीडियो में कितना रेड हो गया है इसका बॉडी। तो बड़ा मज़ा आया नहला के, थोड़ा डर भी लग रहा था बट कुछ नहीं अच्छा लगा। अब देखो मैं नीचे इसको बिछाई थी ना तो फैला के रखी थी, तो इसको मैं अच्छे से बैठा के नहला दी हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है। बस अब लास्ट बार पानी जल्दी जल्दी निकाल रही हूँ। डरी तो मैं बड़ी थी कि मतलब क्या पता सर्दी ना लग जाए, बट मैं इसको नहलाई थी लगभग साढ़े बारह बजे, और साढ़े बारह बजे से लेके मैं इसको शाम चार बजे तक इसको धूप में ही मैंने रखा था। मैं भी वहीं पे लेटी थी, बाबू को भी धूप में ही रखी थी, बट आज अगले दिन वॉइस ओवर कर रही हूँ तो मतलब कुछ नहीं हुआ, ठीक है। तब तौलिया लपेट के इसको रख देती हूँ और अब पाउडर की करूँगी मालिश। तो यहाँ पे मैंने देखो कैमरा रखा था ना, ये कैमरा नीचे चला गया था और हमारा आधा ही बॉडी आ रहा है। तो ये क्या है ना, ये स्टैंड मेरा बहुत ज़्यादा ख़राब है, बहुत ज़्यादा, तो इस करके मैं ध्यान नहीं दी। यही प्रॉब्लम होती है अकेले वीडियो बनाना कितना मुश्किल काम होता है, कितना मुश्किल। और साथ में जब छोटा सा बच्चा हो तब तो और परी थी तो मुझे इतनी प्रॉब्लम नहीं हुई थी, बट अब बाबू है ना तो फिर सर्दी भी है, इस करके वीडियो बनाना मुझे आलस लग जाता है। कई बार सोचती हूँ डेली ब्लॉग अपलोड करूँ, डेली वीडियो बनाऊँ, हर छोटी बड़ी चीज़ आप लोग के साथ शेयर करूँ, बट मैं नहीं कर पाती हूँ, क्योंकि बच्चा पकड़ो, फिर कहाँ से वीडियो बनाओ, कहाँ से कैमरा रखो, कोई एक होना चाहिए साथ में हेल्प के लिए कि हमारा फ़ोन पकड़ के थोड़ी सी वीडियो बनाते। कई बार छोटी छोटी क्लिप बनानी होती है, जिसमें ना आलस लगता है कि यार अब मैं फ़ोन उठाऊँ, फिर रखूँ तो इस करके नहीं। तो आप देखो इतना धूप आ रहा था, इसलिए इतना क्लीन भी नहीं आया है। आ, कैमरा अगर कोई आगे से बनाया होता तो फिर आता और कहाँ कहाँ रख सकती हूँ। तो चलो जितना भी हो सकता है उतना मैं अच्छा ब्लॉग बनाने की कोशिश करूँगी आप लोग के साथ। और अपने बाबू की रूटीन सब कुछ शेयर करूँगी। काफ़ी चीज़ें आप लोग के साथ शेयर करनी है जो कि बहुत अच्छा मतलब मेरे को लगा। और आप लोग के बेबी के साथ ऐसा होता होगा इसलिए मैं शेयर करूँगी। क्योंकि मेरे बाबू को पिंपल भी हो गए थे जो दाने दाने होते थे वो भी ठीक होने लगा। क्यों होने लगा ये सब मैं बाकायदा वीडियो बनाऊँगी ठीक है।